दोस्तों अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन में जो है वो ईमेल आईडी को बनाना चाहते हो तो दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि दोस्तों अगर आप किसी भी वजह से जो है वो ईमेल आईडी gmail id बनाना चाहते हो, चाहे आपका फ़ोन आपने न्यू लिया है उसकी वजह से आप अपने मोबाइल फ़ोन में ईमेल आईडी बनाना चाहते हो, या आप जो है वो किसी और रीजन से जो है वो न्यू ईमेल आईडी बनाना चाहते हो और आपको पता नहीं लग रहा है कि आप कैसे बना सकते हो, तो दोस्तों अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लोगे तो आपकी ये प्रॉब्लम जो है वो 100% सोल्व हो जाएगी। आप अपने मोबाइल फ़ोन में जो है वो ईमेल आईडी बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपने करना क्या है, आपके मोबाइल फ़ोन में जो है वो gmail वाला ऐप जो है वो जरूर से होगा। आपने करना क्या है, आपने अपने gmail वाले ऐप पर जो है वो क्लिक कर देना है। जहाँ कहीं भी आपके मोबाइल फ़ोन में gmail वाला ऐप होगा आपने उसको ओपन कर लेना है। जैसे आप उसको ओपन कर लोगे उसके बाद में आपको यहाँ पर जो है वो साइड पर जो है वो एक लोगो सा दिख रहा होगा, आपने सिंपली से यहाँ पर करना है क्लिक। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन शो हो गए। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन शो होगा ऐड अनदर अकाउंट, तो आपने करना क्या है, आपने ऐड अनदर अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देने। जैसे ही दोस्तों ऐड अनदर अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे उसके बाद में आपको यहाँ पर दिखेगा गूगल वाला ऑप्शन, तो आपने गूगल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देने। गूगल वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर जो है वह ईमेल और फ़ोन नंबर दिख रहा होगा, तो आपने यहाँ पर जो है वह अपना फ़ोन नंबर और ईमेल यहाँ पर जो है वह कुछ भी नहीं करना है। आपने नीचे की तरफ आपको दिख रहा होगा क्रिएट अकाउंट वाला ऑप्शन, तो आपने सिंपली से यहाँ पर करना है क्लिक। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपने यहाँ पर जो है वो पहले नंबर वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट कर लेना है फॉर my personal use, तो दोस्तों आपने यहाँ पर जो है वो क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक कर दोगे उसके बाद में आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों अगर आपने न्यू फ़ोन लिया होगा तो उसमें जो है वो जैसे ही आप गूगल को ओपन करते होगे या किसी भी ऐप को ओपन करते होगे तो आपको यहाँ पर जो है वो ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता होगा। दोस्तों यहाँ से प्रोसेस स्टार्ट होता है कि आप अपनी ईमेल आईडी को जो है वो कैसे बना सकते हो। तो आपने करना क्या है, यहाँ पर सबसे पहले जो है वो आपने जो है वो अपने जो भी आप नाम रखना चाहते हो ईमेल आईडी का वो आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, वो आपने यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर जो है वो कोई भी नाम लिख देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर जो है वो ये नाम जो है वो लिख देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों अगर आप कोई भी नाम रखना चाहते हो, जो आपका नाम है वो आपने यहाँ पर लिख देना है। फर्स्ट में अपना जो है वो पहले नंबर वाला नाम लिख देना है और उसके बाद में जो लास्ट में आपके नाम में आता है आपने वो लिख देना है। जैसे ही आप ये लिख दोगे उसके बाद में आपने कर देना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद में आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद में आपने यहाँ पर जो है वो अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी वो आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे कि मैं अपनी यहाँ पर जो है वो डेट ऑफ बर्थ लिख देता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पर जो है वो अपनी डेट ऑफ बर्थ लिख दिया। आपने नीचे की तरफ जो आपको जेंडर दिख रहा होगा आपने अपना जेंडर भी सिलेक्ट कर लेना है। जो भी आप हो, मेल हो फीमेल हो, वो आपने सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद में कर देना है आपने नेक्स्ट।
नेक्स्ट करने के बाद में आपके पास जो है वो कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद में दोस्तों आपने करना क्या है, आपने यहाँ पर जो है वो अपनी gmail id का जो भी आपने gmail id आप रखना चाहते हो वो आपने यहाँ पर जो है वो लिख देनी है। जैसे कि मैं यहाँ पर जो है वो अपनी gmail id जो भी रखना चाहता हूँ वो मैं यहाँ पर जो है वो लिख देता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पर जो है वो ये लिख दिया। दोस्तों आपने ध्यान रखना है जो भी आप gmail id लिख रहे हो उसमें आपने स्पेस नहीं डाल रहे हैं। दूसरे नंबर पर बात आती है कि जो भी आप gmail id डाल रहे हो वो पहले से जो है वो किसी ने जो है वो gmail id उस नाम से बनाई नहीं होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर पहले से ही उस नाम से जो है वो कोई भी gmail id बनी होगी तो ये जो है वो यहाँ से नहीं उठाएगा। तो आपने जो है वो नाम चेंज कर देना है अगर आपकी gmail id नहीं उठा रहा। जैसे ही आप ये कर दोगे उसके बाद में आपने कर देना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद में दोस्तों आपने यहाँ पर जो है वो स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड रखना है। जो भी आप अपने जो है वो gmail id का पासवर्ड रखना चाहते हो वो आपने यहाँ पर जो है वो पासवर्ड रख देना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर जो है वो कोई भी स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड रख दोगे उसके बाद में आपने कर देना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद में दोस्तों आपने जो है वो थोड़ा सा आगे जो है वो जाकर आपको जो भी यहाँ पर जो है वो ब्लू कलर में नीचे की तरफ जो है वो जो भी आइकन दिखेगा आपने उस पर क्लिक करते जाना है और उसके बाद में दोस्तों आपकी gmail id जो है वो बन के तैयार हो जाएगी। दोस्तों ऐसे आप जो है वो किसी भी न्यू मोबाइल में या अगर आपका पुराना मोबाइल है उसमें आप जो है वो जीमेल अकाउंट जो है वो बड़ी ही आसानी से बना सकते हो। दोस्तों ये कुछ जानकारी थी जो आज मैं आपको इस वीडियो में देना चाहता था। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको मेरी इस वीडियो से कुछ नॉलेज मिली हो। दोस्तों अगर आपको मेरी इस वीडियो से कुछ नॉलेज मिली हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए हमेशा ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।